हेलो फ्रेंड, स्वागत है मारे इस नई YouTube चैनल को नदीम टेक पे दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे बैटरी के बारे में दोस्तों जो कि बहुत ही एक एहम हिस्सा होता है हमारे मुवाइल फोन में दोस्तों अगर बैटरी ना हो तो कुछ भी नहीं होगा जैसे कि दोस्तों अगर आपके टीवी में लाइट ना हो तो आपकी टीवी एक डेड मसीन हो जाती है उसी तरह आपके अगर mobile phone में बैटरी ना हो तो आपकी mobile phone dead machine की तरह लगती है तो दोस्तो यहाँ पे बात करेंगे इसी वीडियो में कि हमारी battery कौन-कौन सी देखने को मिलती है और इस समय की battery कौन-कौन सी आपको देखने को मिलती है किसी भी smartphone में दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहे हैं आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं Let's Begin दोस्तों यहाँ पर अगर कोई भी मोबाइल फोन आप खरीदते हैं तो सबसे पहले आपका यही कंसर्ण होता है कि बैटरी एमेच कितनी जादा हो बैटरी कैपसिटी कितनी जादा हो और बैटरी कौन सी कैटेगरी की लगी हुई है क्या वो लीथियम आयन है क्या वो लीथियम पॉलिमर है तो दोस्तों यहाँ पर हमने कटेगराइज किया है इसी लीथियम आयन को और लीथियम पॉलिमर को और compare करेंगे कुछ technical views से जो कि हम देखते हैं इसी भी वीडियो में तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपको एक छोटी से information दे दें तो यहाँ पे अगर as a customer आप mobile phone इस्तेमाल करते हैं तो आप किसी भी चीज का चिंता मत करिए कि यह lithium polymer है या फिर lithium iron battery है क्योंकि battery तो battery है और चलेगी आपको उसकी live भी देखने को मिलेगी लेकिन दोस्तों अगर आप technical expect से देखते हैं तो छोटी छोटी चीजें आपको इसमें बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगी तो दोस्तों अगर आप consumer हैं आप अगर battery का बहुत ही ज़्यादा इस्तमाल करते हैं तो बहुत ही मामुली सा फर्क आपको देखने को मिलता है lithium polymer और lithium iron battery में लेकिन अगर technical expect से आप देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कुछ technical point of view के बारे में और बताएंगे कि what is difference between lithium iron battery and lithium polymer battery तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला difference यह है कि जो कि lithium iron battery होता है वो बहुत ही heavy होता है बहुत ही bulky होता है और जो lithium polymer battery होता है वो heavy और bulky नहीं होता है वो slim होता है, flexible होता है और lithium oil battery आपका slim और flexible नहीं होता है दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखते हैं जो भी battery जो की बहुत hard होता है press करने पे आपको press नहीं होता है बहुत ही hard देखने को मिलता है तो वो है lithium oil battery और दोस्तों जिस battery में आप देखते हैं कुछ jelly material टाइप में लगा हुआ होता है या फिर touch होने से आपको एक लगता है कि jelly material इसके अंदर है वो है lithium polymer battery तो दोस्तो यहाँ पे एक कुछ expect है जो कि technical viewpoint से आपको देखने को मिलेंगी और दोस्तो यहाँ पे आप lithium polymer battery को किसी भी shape में आप design कर सकते हैं जो कि आपके mobile phone में adjust होता है दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे component है mobile phone में जो कि battery को size जो होती है battery की वो कम दे देते हैं तो यहाँ पे lithium polymer में यह सबसे बड़ा advantage है कि हम battery को छोटा रख करके battery की capacity बढ़ा करके battery को अच्छे से stable बना करके आप उसको charging में लगा सकते हैं या फिर आप उसको किसी भी mobile phone में stable करके रख सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पे अगर बात करें overheating के बारे में तो दोस्तो यहाँ पे lithium polymer battery में आपको overheating का कोई भी issue देखने को नहीं मिलता है दोस्तो यहाँ पे overcharging का भी कोई भी issue देखने को नहीं मिलता है और अगर बात करें lithium ion battery में तो दोस्तो यहाँ पे overheating और overcharging का issue देखने को मिल जाता है दोस्तो अगर यहाँ पे बात करते हैं energy level के बारे में तो दोस्तो यहाँ पे lithium ion battery है उसकी energy आपको कम देखने को मिलेगी यानि उसकी energy level आपको कम देखने को मिलेगी comparatively यहाँ पर अगर बात करें lithium polymer की तो दोस्तों यहाँ पर lithium polymer की जो energy level है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी और दोस्तों यहाँ पर जो आपको output देखने को मिलता है वो lithium लिथियम पॉलिमर में बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है इसी वज़े से किसी भी बड़े ड्रोंस में किसी भी बड़े ट्वाइज में आपको लिथियम पॉलिमर की बैटरी देखने को मिलती है जिसमें बहुत ही ज़्यादा पावर होता है जिसी भी मोटर को स्टार् polymer में आपको बहुत ही जादा देखने को मिलता है अगर compare करें lithium iron battery से तो lithium iron में आपको थोड़ा सा energy level कम देखने को मिलता है दोस्तो यहाँ पर बात करें battery life के बारे में total overall तो almost यह दोनों same ही battery life आपको देखने को मिलेगी और बहुत ही बहुत ही मामूली सा फरक आपको battery life में देखने को मिलेगा अगर बात करें हम एक example के तोर पे अगर lithium iron की battery एक साल चलती है और lithium polymer की battery एक साल एक महीने चलती है तो ऐसे ही कुछ differences आपको battery life में देखने को मिलेंगे दोस्तों यहाँ अगर बात करें प्राइजिंग के बारे में तो lithium iron battery आपका very low cost का मिलता है जो की आपको बहुत ही कम प्राइज में देखने को मिलता है और lithium polymer battery आपको highly costed battery आपको देखने को मिलती है जिस भी flexive great phone में आज कल आप देख रहे हैं उसमें lithium polymer battery का इस्तमाल किया जाता है और दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो की आपको lithium polymer battery में भी देखने को मिलती हैं दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें power bank के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे power bank में भी आपको lithium लीथियम आयंब सेल्स भी देखने को मिल जाते हैं जो कि किसीभी पावर务 के लगे हुई होते हैं जाये आप शाओमी का पावर्ड बैंक ले लीजिए दोस्तों यहाँ पह पर लीथियम पॉलमर पावर票 बैंक के बारे बारे में बात करें तो उसका बना हुआ कोई भी power bank बहुत ही light weighted होता है जैसा कि आप OnePlus का power bank देख सकते हैं जो कि light weighted होका और यहाँ पे Xiaomi का अगर आप देखते हैं कोई भी power bank तो उसमें heavy weighted आपको देखने को मिल जाती है तो दोस्तो यही अंतर है lithium oil और lithium polymer battery में जो कि basically आप लोगों को technical information मै मैंने इस video में दे दी है और दोस्तो यहाँ पे बहुत सारे engineer scientists लगे हुए हैं जो कि sodium battery बनाने के लिए देखते हैं दोस्तो sodium battery कैसी होती है कितना power हमको दे पाती है और कितना power generate कर पाती है क्या उसकी efficiency label होती है क्या उसकी energy label होती है कैसे वो काम करता है जैसे कि आपको एक information द लाते हैं तो तुरंत वो जल जाता है तो दोस्तो यहाँ पे बहुत ही बड़ी बात होगी कि sodium की battery बनाना और sodium को कभी भी रखा जाता है तो वो kerosene oil में रखा जाता है अगर आप 10th या 9th में पड़े होंगे तो आपने practical जरूर किया होगा तो दोस्तो यही सारी बात है आज के लिए इतना ही पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत देनेवाद उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें कोई भी सवाल यह सुझाओ आपके मन में हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिकें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर लें और पे क्लिक कर लें सारी नोटिफिकेशन आपको वीडियो अप्लोट करते ही मिल जाएगी ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाते रहेंगे तब तक के ल रखें जाहिंद